Hello friends, welcome to my channel W2W boutique. ये हमारा इंस्टा पेज है, इसको फॉलो कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ये जो ग्रीन लाइट कलर है उससे हम बहुत ही प्यारी 3 cut kurti बनाएंगे, ट्रांसपेरेंट कुर्ती। और ये साथ में रखा हुआ इसका अस्तर का कपड़ा है, तो इससे मैं हाफ मीटर का कपड़ा लूँगी इसके लाइनिंग के लिए, और बाकी का 2 मीटर का कपड़ा लूँगी मैं इसके पैंट के लिए। तो इसको हम अलग रख लेते हैं और ग्रीन कपड़ा है उससे हम कुर्ती बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं कुर्ती बनाना। तो इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अगर हमारे चैनल पर नए हैं और फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हो तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करिए, जिससे आप तक हमारा नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं हम बहुत ही सुंदर 3 cut ट्रांसपेरेंट कुर्ती बनाना। और इसके लिए मैंने ये कपड़ा लिया है जो नेट का, वो 2 मीटर लिया है। तो 2 मीटर में आराम से कुर्ती बन जाएगी। अगर आपकी साइज़ ज़्यादा है तो आप ज़्यादा कपड़ा ले सकते हैं, 2.5 मीटर ले सकते हैं। तो ये देखिए, इस तरह की ड्रॉ किया हुआ है, इस तरह की कुर्ती मैं आज बनाना सिखाऊंगी आपको। तो ये मैंने साइज़ लिख रखा है 28 इंच इसकी साइज़ है चेस्ट की। तो आपके पास कोई भी साइज़ होता है फ्रेंड्स, XYZ, ये देखिए जिस तरह से मैंने लिखा हुआ है आपको उस तरह से 8 इंच प्लस करना है कोई भी साइज़ में। और आपके पास जो भी नाप आता है उसमें आप उसको आपको है ना 4 से डिवाइड करना है। तो इससे आपके पास जो भी मार्क आता है वो आपकी चेस्ट की साइज़ होगी। तो इस तरह से आप निकाल सकते हो। और ये देखिए 24 इसकी जो कमर की गोलाई है वो है, और जो कमर की जो 30 इंच लिखा है वो हिप्स से ऊपर वाली कमर का साइज़ है। इसकी बाजू में रखनी 16 इंच और 8 इंच की इसकी मोरी है, 13 इंच इसके आर्मसोल है। और इसकी जो चोली है जिस पे हम शो बटन लगाएंगे जहाँ तक, उसकी हाइट हमें रखनी है 15 इंच। और इसकी जो टोटल फुल लंबाई है फ्रेंड्स वो है 46 इंच। तो इस तरह से फुल लंबाई हमें 46 लेनी है। तो ये हो गया इसके नाप लेने का तरीका। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम कटिंग करना। तो ये फैब्रिक हम इस तरह से खोल लेंगे और ये जो हमारे पास प्लेन कपड़ा दिख रहा है इस फैब्रिक में, वो प्लेन कपड़े को हम हटा के अलग कर लेंगे। अगर आप कोई भी कपड़ा सिले फ्रेंड्स, कोई भी तरह का, उसमें अगर प्लेन भाग होता है तो आप उसको अलग कर लीजिएगा, जिससे जो कपड़े का लुक है वो ख़राब नहीं दिखेगा। नहीं तो सिलाई के अंदर प्लेन कपड़ा आएगा तो वो बहुत ही गंदा लगेगा। तो इसलिए कोई भी प्लेन कपड़ा होता है तो आप उसको बाहर निकाल दीजिए। तो दोनों साइड के किनारों से हम जो इसका प्लेन कपड़ा है वो बाहर निकाल लेंगे।
इसके बाद में जो हमें साइज़ रखनी है, हाइट, आप दोनों तरफ से नाप के देख सकते हैं कि आपकी हाइट जितनी चाहिए उतनी आ रही है नहीं आ रही है। तो 46 हमारे पास हाइट है, तो हमें 48 लेना है। तो इस तरह से पहले मैं इसकी हाइट निकाल रही हूँ। अब इसको हम 4 फोल्ड करेंगे। जिस तरह मैंने आप वीडियो में देखते हैं कि कोई भी कपड़ा कटिंग करने से पहले हम 4 फोल्ड करके ही उसको कटिंग करते हैं। जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको पता है कि हम फोर फोल्ड करके कपड़े की कटिंग करते हैं, मार्किंग करके। तो इस तरह से आपको करनी है और चेक कर लेना है कि जो आपके पास साइज़ है वो साइज़ आपकी बन रही है या नहीं। तो ये देखिए इस तरह से कम साइज़ है मेरे पास, तो ये इस कपड़े में आराम से बन जाएगा। तो इसलिए हम इसका एक एक बार करके कटिंग करेंगे। और अगर आपकी साइज़ ज़्यादा है फ्रेंड्स तो आपको कम से कम 2.5 मीटर तक कपड़ा लेना पड़ेगा। और अगर स्लीवलेस रखना है तो 2.5 मीटर बन जाएगा, और फुल स्लीव्स रखनी है तो 3 मीटर लेना पड़ेगा, क्योंकि इस कपड़े का जो पन्ना है वो बड़ा है, बट इसमें दोनों साइड में प्लेन कपड़ा निकलता है, तो जिससे इसका पन्ना कम हो जाता है। तो ये देखिए जो हमारी साइज़ है उसके अकॉर्डिंग ये मैंने फर्स्ट एक बैक साइड का पार्ट निकाला है। तो जितना हमें चाहिए उतना हम डबल करके इसको बाहर निकाल लेंगे। और पहले एक की कटिंग करेंगे, because आगे फ्रंट में हम 3 कट रख रहे हैं, तो इसके लिए जो फ्रंट के भाग है उसमें एक्स्ट्रा 1 इंच एक्स्ट्रा और लेना पड़ेगा बैक वाले पार्ट के अकॉर्डिंग। तो इसीलिए हम पहले बैक पोर्शन की कटिंग करेंगे, उसके बाद में फ्रंट की। तो चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए कपड़ा इस तरह से आपको लेना है। इसके बाद में जो बंद हिस्सा होता है कपड़े का, बंद साइड की तरफ से हमेशा आपको मार्किंग करनी है। तो ये मैं बॉट नेक बना रही हूँ, तो अगर ज़्यादा साइज़ कम है तो आप 3.5 इंच ले सकते हो, नहीं तो आप 4 इंच ले सकते हो। और इसकी जो लेंथ है, डीपनेस, उसको मैं ले रही हूँ 3.5 इंच पे। और इस तरह से बॉक्स बना लिया है और गोलाई देना है। ये बहुत लाइट कलर है फ्रेंड्स, इसलिए आपको थोड़ी प्रॉब्लम होगी, मार्किंग कम दिख रहा होगा। तो ये देखिए इस तरह से हम मार्क करेंगे। इसके बाद में जो शोल्डर है वो हम ले रहे हैं 2 इंच तक।
और अगर आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो आप 2.5 इंच भी ले सकते हो। और यहाँ से हमें आधा इंच तक डाउन करना है और तिरछा मिला लेना है इस तरह से। इसके बाद हम लेंगे आर्म होल की गोलाई। तो इसके लिए मैंने लिया है 6.5 इंच पे। इस तरह से हम भुज की गोलाई देंगे। आप इसको भुज भी बोल सकते हो, आर्म होल की गोलाई भी बोल सकते हो। और आधा इंच हम अंदर की तरफ ले रहे हैं, अंदर की तरफ गहराई में, और इसको इस तरह से तिरछा करके मिलाना है। पूरा वीडियो ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। अगर कहीं पे आपको प्रॉब्लम होती है, समझ में नहीं भी आ रहा हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, तो मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी और जितना हो सकेगा आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने का ट्राई करूँगी। तो ये देखिए, आर्म होल की गोलाई देने के बाद में हमें 14 इंच नीचे तक एक मार्क करना है और इसके बाद में 7 इंच पे एक और मार्क करना है। आर्म होल के नीचे वाली जहाँ पे हम मार्क लगाते हैं उससे आधा हमें लेना है और वहाँ पे हमें कमर की गोलाई देनी है। इस तरह से 1 इंच हम कम कर लेंगे और इस तरह से हम मार्किंग करके इसकी गोलाई देंगे। ये गोलाई देना ज़रूरी है फ्रेंड्स, इससे जो बॉडी शेप है अच्छे से आता है सिलाई में और सिलने के बाद अच्छे से गोलाई बनती है। जिस तरह मार्किंग करते हैं उसी तरह से हम सिलते हैं, तो गोलाई बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। तो इसलिए आप कोई भी कुर्ती सिले इस तरह से गोलाई ज़रूर दें कमर के भाग में। तो इस तरह हमें कटिंग कर लेना है। ये हमारा बैक पार्ट है फ्रेंड्स, फ्रंट पार्ट हम इसके बाद कटिंग करेंगे। और ये चाक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कट लगाया है, यहाँ से हमारा जो कुर्ती का चाक बनेगा और ये हमारा फिटिंग साइज़ है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बैक पार्ट कंप्लीट है। इसके बाद हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करेंगे। जो फैब्रिक हमने बचा हुआ था उसके ऊपर हम जो हमारा बैक पार्ट है उसको इस तरह से रख लेंगे और ओपन साइड से बराबर रखेंगे फ्रेंड्स। और जो वन साइड हमारा था उधर से हम कपड़ा एक्स्ट्रा लेंगे, because front side में भी हमें एक्स्ट्रा कपड़ा चाहिए होगा क्योंकि फ्रंट में भी कट बनेगा। तो इसके लिए हमें कम से कम 1 इंच और ज़्यादा एक्स्ट्रा लेना है बैक पोर्शन के अकॉर्डिंग। और जो भी आपकी साइज़ आती है उसके बाद भी हमें इस तरह से एक्स्ट्रा लेना है।
और बाकी का जो नाप है वो हमें सेम इसी तरह से कट कर लेना है। जिस तरह से हमने बैक पार्ट कट किया था सेम उसी तरह से हमें कट करके अलग कर लेना है। वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक करना ना भूलिए, because आपका लाइक करना ही हमारा सक्सेस है। तो इस तरह से हमने बैक और फ्रंट दोनों पार्ट कटिंग कर लिए हैं। और दोनों भाग कटिंग करने के बाद जो हमारा फ्रंट साइड है उसकी आर्म होल की गोलाई में हमें आधा इंच तक एक्स्ट्रा गोलाई देनी है। यह ओनली फ्रंट भाग में ही देनी है। और जो हमने वन साइड की तरफ से एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था उसको भी मिडल में से हमें कट करके अलग कर लेना है। ये बीट्स वाला कपड़ा है मेरे पास, तो इसमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है कटिंग में, बट सिलने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है पहनने के बाद। तो अगर आपके पास भी कोई भी ऐसा बीट्स वाला कपड़ा हो तो आराम से कट करिएगा, और ये बीट्स निकल भी जाते हैं आराम से। तो जहाँ जहाँ आपकी सिलाई के अंदर आपको लगता है कि ये आएंगे तो सिलाई में प्रॉब्लम हो सकती है, तो वहाँ से आप बीट्स को हटा भी सकते हो। तो ये देखिए, ये मैंने 15 इंच पे एक पॉइंट लगाया है, यहाँ पे नोचेस लगा रही हूँ 15 इंच की लंबाई पे, शोल्डर से 15 इंच तक, because यहाँ पे जो हमने चोली का नाप लिया था तो वो चोली का साइज़ है, वो मैंने यहाँ पे निशान लगा के बनाया है। अब बचे हुए कपड़े की हम स्लीव्स बनाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से आपको स्लीव्स की साइज़ लेना है और जो भी आपकी साइज़ हो स्लीव्स की उससे आपको 2 इंच एक्स्ट्रा लेना है और इसको फोल्ड कर लेना है कुछ इस तरह से। और फिर आपकी जो कुर्ती है उसकी जो आर्म होल की गोलाई है उसको आपको नाप लेना है, जिससे कि आपकी जो स्लीव्स कटिंग होगी उसमें प्रॉब्लम नहीं होगा। आपकी जो भी साइज़ आती है तो उससे आपको 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है। आप इस तरह से नाप के चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास आ रहा है 8 इंच तक लूँगी मैं इसको। आप आधा इंच एक्स्ट्रा ले सकते हो आपकी जो भी गोलाई की साइज़ आती है उससे, बट ज़्यादा कम ना ले। अब इसके बाद जो कपड़ा एक्स्ट्रा है उसको हम कटिंग कर लेंगे।
इस तरह से। अब हम बाजू की मार्किंग करेंगे। तो ये देखिए इसमें भी आपको वन साइड और ओपन साइड का ध्यान रखना है। ये देखिए जो खुला हिस्सा हमारे पास है वहाँ से हम 3.5 इंच तक लेंगे, because ये स्लीव्स की जो लंबाई ज़्यादा है इसलिए। फिर यहाँ से हम 1.5 इंच तक एक मार्क सीधा करेंगे। इसके बाद इसको तिरछा करना है जो हमारी स्लीव्स की लंबाई स्टार्ट होती है वहाँ तक, और इंच टेप को इस तरह से बराबर आधा करना है और ऊपर की तरफ में मिडल पे जहाँ पे भी मार्क आया है वहाँ से आधा इंच ऊपर बढ़ा के फिर हमें इसकी गोलाई देनी है। तो इस तरह से आप स्लीव्स की गोलाई दे सकते हो और आपको प्रॉब्लम भी नहीं होगी स्लीव्स की कटिंग करने में। देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी गोलाई बनी है। तो इस तरह से आप आराम से स्लीव्स की गोलाई दे सकते हैं। इसके बाद हम मोरी की साइज़ लेंगे। तो ये देखिए 8 इंच हमारी मोरी थी तो इसका आधा करके लेंगे, 4 इंच पे एक पॉइंट लगाएंगे और इसके बाद हमें 1.5 इंच तक एक्स्ट्रा लेना है। और अगर आपको मार्जिन ज़्यादा रखना है तो आप 2 इंच तक भी एक्स्ट्रा ले सकते हो। अब जो मोरी का साइज़ है वहाँ से लेके जो हमने गोलाई दी थी वहाँ तक हमें इस तरह से तिरछा मिला लेना है और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो हमें कटिंग कर लेना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप कोई भी डिज़ाइनर कपड़े को कटिंग कर सकते हो, इसमें घबराने वाली बिल्कुल भी बात नहीं है। आप बिल्कुल आराम से बेफिक्र होकर कटिंग करिए और कहीं पे भी प्रॉब्लम होता है तो हमें कमेंट कर सकते हैं। अब देखिए स्लीव्स कटिंग होने के बाद हम इसको ओपन कर रहे हैं और जो हमारा मिडल पॉइंट है स्लीव्स का, ये देखिए बराबर वाला भाग, वहाँ पे हमें एक छोटा सा कट लगाना है जिससे कि हमें ध्यान रहे कि ये हमारा मिडल पॉइंट है। इसके बाद हमें जो आगे का भाग होता है हमारा, वहाँ एक्स्ट्रा गोलाई देनी होती है। तो इस तरह से हम ये जो स्लीव्स के जैसे डिज़ाइन निकला है स्लीव्स से, तो इसकी जो गोलाई है वो 1 इंच लगभग एक्स्ट्रा होती है गहराई, जिससे आगे हमारे जो भी कुर्ती होता है या ब्लाउज़ कोई भी आप पहनते हो उसमें रिंकल्स नहीं आते हैं। तो इसके लिए जो गोलाई की कटिंग ज़रूरी है स्लीव्स में। अब ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रंट बैक और स्लीव्स हमारी सब कटिंग हो गई है। अब हम स्टिचिंग करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे फर्स्ट हम स्लीव्स की स्टिचिंग कर रहे हैं। तो इस तरह से फोल्ड करके मोरी की साइड से हमें मशीन के पैर के नाप से एक सिलाई लगानी है। इस तरह से आप आराम से सिलाई लगाएं।
और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड्स, और पास में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करिए, जिससे सबसे पहले आप तक हमारा नोटिफिकेशन पहुंच पाएगा और आप हमारे कोई भी लेटेस्ट वीडियो को मिस नहीं करेंगे, सबसे पहले देख पाएंगे। अब देखिए जो हमारा स्लीव्स कंप्लीट होने के बाद इसी तरह आपको दूसरी स्लीव्स भी कर लेनी है। अब हम कुर्ती का फ्रंट साइड है वो हम कर रहे हैं। तो हमने जो 15 इंच पे एक पॉइंट लगाया था, ऊपर शोल्डर की तरफ से 15 इंच पे एक पॉइंट लगाया था, वहाँ तक हमें सिलाई लगानी है, पूरे लास्ट तक नहीं ले जानी है, ओनली वहाँ तक हमें सिलाई लगानी है। गले की तरफ से स्टार्ट करना है और जहाँ पे पॉइंट है वहाँ तक लेके आना है, फिर वापस मशीन को घुमाते हुए वापस गले की तरफ लेके जाना है। जिस तरह से हम चाक बनाते हैं कमर की गोलाई देने के बाद, सेम वही वाला प्रोसेस है यहाँ पे। और जहाँ पे हमारा मार्क करा है हमने, वहाँ पे हम इस तरह से नीडल को अंदर रखते हुए फिर हम इस तरह से कपड़े को घुमाकर वापस जो सिलाई हमने लगाई थी उसी के ऊपर ऊपर हमें मशीन चलाना है। तो इस तरह से हमने ये देखिए जो कुर्ती का फ्रंट भाग था जिसको हमने कटिंग करा था वापस उसको जोड़ लिया है। अब इन दोनों भाग को इस तरह से बराबर करेंगे दोनों साइड में, और अंदर की तरफ इस तरह फोल्ड करते हुए हमें सीधी सिलाई लगानी है। अब जो हम ये सिलाई लगाएंगे वो एंड तक लगाएंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस तरह से हमने पूरे लास्ट तक कर दिया है। और जहाँ से ऊपर वाला हिस्सा बंद है वहाँ पे हम 100 बटन लगाएंगे। और अब हम इसका नेक तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने दिए देखिए क्रॉस पट्टियाँ ली है। क्रॉस पट्टियों को इस तरह से आप अगर आपके कम पड़ता है तो इस तरह से आप इसको जोड़ सकते हैं। इनको ऊरे पट्टी भी बोल सकते हैं, क्रॉस पट्टी भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से जोड़ के इनको एक कर लिया है। ये कम से कम आप 1.5 इंच तक चौड़ी ले सकते हो। अब जो गले का राइट साइड है सीधा भाग, उधर हमें इस पट्टी को इस तरह से डबल करते हुए रखना है। और लगाते समय ध्यान रहे फ्रेंड्स, जो गले की गोलाई है उसी तरह हमें इसको लगाना है। जो कुर्ती का कपड़ा है उसको खींचना नहीं है बिल्कुल भी। और जो हम ये क्रॉस पट्टी ले रहे हैं वो भी इस गले के बराबर होनी चाहिए। ये देखिए, तो इस तरह गले में लगाने के बाद हमें इस तरह से इसको ऊपर की तरफ करते हुए एक टॉप सिलाई लगानी है कुछ इस तरह से। अब इसको हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है, फोल्ड करते हुए बराबर से, ताकि ये पट्टी दिखे ना। इसको पूरा अच्छे से अंदर की तरफ दबाते हुए हमें मशीन के पैर के नाप से राउंड में एक सिलाई लगानी है। उसी तरह सेम हमें बैक साइड भी रेडी कर लेना है।
तो ये देखिए इस तरह फ्रंट और बैक दोनों हमने रेडी कर लिए हैं। इसके बाद हमें इनकी फिटिंग करनी है। तो इसको हम दोनों को, जो हमारा राइट साइड है अंदर की तरफ रहेगा और दोनों शोल्डर पे हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए खुलने के बाद इस तरह निकलेगा। तो दोनों शोल्डर पे हमें सिलाई लगानी है और दोनों सीधे भाग अंदर की तरफ रहेंगे। ये देखिए सिलाई लगाने के बाद हम स्लीव्स अटैच करेंगे। तो स्लीव्स का जो ज़्यादा गहराई वाला भाग है वो फ्रंट की तरफ रहेगा। ये देखिए इस तरह से स्लीव्स लगेगी। तो इसको हमें इस तरह से पलटना है और मिडल भाग को लेना है, शोल्डर की जो जॉइंट है वहाँ पे रखना है और वहाँ पे रखते हुए हमें जिस तरह से कपड़े की गोलाई बनी हुई है सेम उसी तरह से दोनों कपड़ों को एक साथ पकड़ते हुए एक सिलाई लगा लेनी है। कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है फ्रेंड्स, आराम से सिलाई लगानी है। तो आपकी जो सिलाई लगेगी बिल्कुल अच्छे से गोलाई में लगेगी। और सिलाई का मार्जिन आप आधा इंच रखते हुए सिलाई लगाए, कभी भी हमेशा सिलाई करें तब, जिससे आपका कपड़ा कुचने की प्रॉब्लम नहीं होगी, नहीं तो आपका कपड़ा जल्दी ही फट सकता है या फिर सिलाई से बाहर निकल सकता है। तो इस तरह दोनों स्लीव लगाने के बाद हमें फिटिंग लगाना है। जो 14 इंच की गोलाई, 14 इंच तक हमने मार्क करा था गोलाई देने के बाद, तो वहाँ तक ये देखिए वहाँ से जिस तरह कटिंग करा हुआ है कपड़ा सेम उसी तरह से हमें 2-2 अंगुल का मार्जिन रखना है और नहीं तो फिर हमें 1.5 इंच का मार्जिन रखते हुए इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। और मोरी हमारी जैसे 8 इंच थी तो 4 इंच पे ना करके हम 4.5 इंच पे एक पॉइंट लगाएंगे, जिससे आधा आधा इंच लूजिंग होगा तो पहनने में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसी तरह सेम दोनों साइड में हमने फिटिंग लगा के इसको तैयार कर लिया है। अब हम इसकी कुर्ती की चाक बनाएंगे। तो इस तरह से हमें फोल्ड करते हुए दोनों तरफ में चाक बना लेनी है। जहाँ पे हमारी सिलाई का पॉइंट एंड होता है वहाँ से हमें कपड़ा ऐसे बराबर सीधे भाग में रखते हुए इस तरह से फोल्ड करके लेना है। कपड़े को खींचना बिल्कुल नहीं है, नहीं तो आपकी जो चाक बनेगी सीधी नहीं बनेगी, उसमें टेढ़ी टेढ़ी लगेगी, आपको सलवटें आ जाएगी। तो खींच के बिल्कुल भी नहीं लगाना फ्रेंड्स। आप कोई भी कपड़ा सिलते हो तो खींचना नहीं है, आराम से सिलाई लगाएं, जिससे आपके कपड़े में फिनिशिंग भी दिखेगी और सिलाई में भी देखो अच्छे से सिल जाएगा इस तरह से बिल्कुल सीधा। तो इस तरह से आपको दोनों साइड में चाक बना के इसको तैयार कर लेना है। बाद में जो नीचे की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा रहा है